हेलो गाइस, स्वागत है एक बार फिर से इस चैनल में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं psa oxygen plant भर्ती 2021 के बारे में। संपूर्ण जानकारी हम इस वीडियो में देने वाले हैं दोस्तों। और भी इस वीडियो के शुरुआत में मैं बता दूं कि इस वीडियो में क्या-क्या मैं, मैंने शामिल किया है। ट्रेनिंग से लेकर ज्वाइन तक सारे प्रोसेस के बारे में आपको बताया है कि कब क्या होने वाला है, अब आगे क्या होगा। सीबीटी फॉर्म जिनका पेंडिंग है या जिनका अप्रूव हुआ है, जिनका सीबीटी एग्जाम्स नहीं हो पाया है, उनके साथ क्या होगा। एनसीबीटी और एसटी भर्ती वालों के लिए पंगा क्या है, सीबीटी एग्जाम्स कब होगा बिहार का, और जो झारखंड का जो आपका सीबीटी एग्जाम्स हुआ है उसका रिजल्ट कब जारी होगा, और रिजल्ट जारी होगा तो उसका मार्क्स कैसे मिलेगा, और ये जो जॉब होगा परमानेंट होगा या कंट्रेक्चुअली होगा, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। साथ में वीडियो के लास्ट में हम आपको बताने वाले हैं कि psa oxygen plant में जो आपका भर्ती होने वाली है उसमें प्रमोशन क्या है और सैलरी क्या है, वीडियो के लास्ट में आपको बताऊंगा। इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों। और अगर आप चैनल पे पहली बार हैं तो चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर दें, ताकि जब भी इससे रिलेटेड वीडियो लेकर आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आसानी से पहुंच जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का। सबसे पहले दोस्तों हम लोग ये जान लेते हैं कि जो आपके ट्रेनिंग से लेकर ज्वाइन तक के सारे प्रोसेस के बारे में जानने वाले हैं। तो दोस्तों मैं सबसे बता दूं कि ये जो ट्रेनिंग करा रही है वो डीआरडीओ के तरफ से, डीआरडीओ की तरफ से ये जिम्मा दिया गया है। अब आरडीएसडी यानी हर एक स्टेट के आरडीएसडी को ये जिम्मा दिया गया है कि बच्चों आईटीआई ट्रेनिंग को ट्रेनिंग कराया जाए ताकि पीएसए प्लांट में उनको रखा जा सके और पीएसए प्लांट वो संभाल सके। तो इसके बारे में हमको डिटेल्स आपको समझाने वाला है। तो मैं फाइनली आपको बता देता हूं कि ये डीआरडीओ का ही ये एक प्रोजेक्ट है जो आरडीएसडी को मिला है बच्चों को ट्रेनिंग कराने के लिए। ठीक है दोस्तों, तो आगे चलते हैं। जो भी ज्वाइनिंग होगा डीआरडीओ के तहत ही होगा, ये बात आपको क्लियर हो गया होगा। अब बात, बात करते हैं कि इसमें जो आपका ट्रेनिंग हुआ था कैसे कैसे हुआ था। जो लोग ट्रेनिंग किए उनको पता होगा कि सबसे पहले चालीस घंटा का ट्रेनिंग हुआ था, उसके बाद अगेन चालीस घंटा का ट्रेनिंग हुआ और उसके बाद OGT हुआ, यानी ऑन the job training हुआ था। ऑन the job training उन्हीं लोगों का हुआ था जिन लोगों का स्वास्थ्य विभाग की तरफ से जो जारी हुआ था लेटर, उस लेटर आपके पास ही होगा। उस लेटर में जिनका जिनका नाम था उनका OGT हुआ था, लेकिन बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट थे जो इस OGT को मिस कर दिए थे दोस्तों। तो उसके बाद मैं बता दूंगा जब OGT जैसे ही आपका कंप्लीट होगा आपका एक सीबीटी होगा दोस्तों। क्या होगा? सीबीटी एग्जाम्स होगा, जो कि आपका प्रत्येक स्टेट के आरडीएसडी ऑफिस या झारखंड हो या बिहार हो या गुजरात हो या हरियाणा हो, हर एक स्टेट में इसका एग्जाम्स होगा, सीबीटी एग्जाम्स होगा, वो भी थर्टी मार्क्स का होगा। लिखा हुआ है सीबीटी, लेकिन आपका ऑफलाइन एग्जाम यहाँ पे लिया जाएगा दोस्तों। एक बार मैं बता दूं कि झारखंड का एग्जाम्स हो चुका है। उसके बाद जैसे ही आप एग्जाम देंगे, आप उसमें क्वालिफाई अगर कर जाते हैं तो आपका जो लेटर है स्वास्थ्य विभाग में विभाग में ऑलरेडी भेजा गया है। साथ में RDSD BIHAR की तरफ से जितने लोग सारे प्रोसेस को फिल कर फिल कर चुके हैं, सारे प्रोसेस कर लिए हैं, तो उनका RDSD लिस्ट बनाकर स्वास्थ्य विभाग को भेज देगा। और स्वास्थ्य विभाग अपने अपने डिस्ट्रिक्ट, जितने भी उस राज्य से रिलेटेड जितने भी डिस्ट्रिक्ट हैं, उस डिस्ट्रिक्ट के आपके सिविल सर्जन के पास ये लिस्ट को भेज देगा। और वहाँ पे जो लड़का ट्रेनिंग का सारे प्रोसेस पूरा कर लिए हैं उनका वहाँ पे सिलेक्शन किया जाएगा, उनके तरफ से मेल आएगा या कॉल आ सकता है और वहाँ पे ऑफर लेटर आपको दिया जाएगा और उसके बाद वहाँ से आपका टोटल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा और उसमें अगर सही पाए जाते हैं तो वहाँ पे आपको ज्वाइनिंग कर ली जाएगी दोस्तों। अब बात करते हैं कि जिनका फॉर्म अप्रूव हुआ है या, या जिनका फॉर्म पेंडिंग है उनके साथ क्या होगा। तो मैं दोस्तों बता दूं कि अभी तक जो अभी एग्जाम्स हुआ है, 9 तारीख को जो एग्जाम्स हुआ है वो आपका सिर्फ झारखंड वालों का हुआ है, ओनली झारखंड वालों का एग्जाम्स हुआ है दोस्तों। अभी बिहार का एग्जाम्स बाकी है और बहुत सारे स्टेट का भी एग्जाम्स बाकी है दोस्तों। तो अभी तक जब मैंने बात किया RDSD Bihar में तो उन्होंने बताया कि एक बैच 1 से लेकर 3 तक के ही बैचों को ही अभी अप्रूवल मिला है, लेकिन बाद में जब अगेन जब बात की है तो उन्होंने बताया कि सिर्फ झारखंड वालों का एग्जाम्स हो रहा है, बिहार वालों का एग्जाम्स अभी नहीं, 26 तारीख को होगा दोस्तों, एग्जाम्स 26 तारीख को होगा। और जिनका पेंडिंग है उनका भी फॉर्म क्या होगा, अप्रूव कर दिया जाएगा, प्लीज़ वेट करें। तो आपको क्लियर हो गया होगा कि जिनका फॉर्म अप्रूव हो गया है तो उनका बात तो सही है, लेकिन जिनका पेंडिंग है उनके लिए भी कोई सोचने वाली बात नहीं है, उनका भी फॉर्म 26 तारीख से पहले अप्रूव कर दिया जाएगा दोस्तों। इसमें कोई शक नहीं है कि आपका एग्जाम्स नहीं होगा, उन सबका एग्जाम्स होगा। बिहार वाले का सारे बैच का, बिहार वाले का 1 से लेकर 6 तक जितने भी बैच चले हैं सभी बैचों का फॉर्म क्या होगा, जो लोग OGT किए हैं, जो लोग OGT किए हैं उनका अप्रूवल होगा, जो लोग OGT नहीं किए हैं, ऑन द जॉब ट्रेनिंग नहीं किए हैं, उनका फॉर्म अप्रूवल नहीं होगा, उनका फॉर्म पेंडिंग ही रहेगा दोस्तों। तो दोस्तों जिनका OGT हो चुका वो उनका फॉर्म अप्रूव जरूर होगा और इसके लिए आप चिंता मत कीजिए। आगे बात करते हैं आगे क्या होने वाला है दोस्तों। अब बात करते हैं कि सीबीटी एग्जाम्स कब होगा, बिहार का सीबीटी एग्जाम्स कब होगा। तो दोस्तों मैं बता दूं कि बिहार का सीबीटी एग्जाम 26 तारीख को होने वाला है। हालांकि 21 तारीख को बोला गया था, लेकिन रिजल्ट के तैयार करने के चक्कर में थोड़ा सा डिले हो गया और 26 तारीख के एग्जाम्स होगा। 26 तारीख का आपका एग्जाम्स होने वाला है दोस्तों। अब बात करते हैं कि जिनका 40 घंटा का ट्रेनिंग नहीं पूरा हुआ उनका क्या होगा। तो इसके तरफ से कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है कि 40 घंटा का अब ट्रेनिंग होगा भी नहीं होगा, क्योंकि बिहार राज्य द्वारा या स्वास्थ्य समिति द्वारा जो भी लेटर जारी किया गया तो उसमें लिखा हुआ गया था कि ये जो 161 स्टूडेंट हैं ये सारे लोग 80 घंटा का ट्रेनिंग कंप्लीट कर चुके हैं। तो कागज़ कागज़ पे यानी आपका पेपर पे आप लोग कंप्लीट कर चुके हैं। अभी हालांकि एक्चुअली में तो नहीं हुआ है, लेकिन देखिए क्या होता है, लेकिन 26 तारीख से पहले जो भी होगा 26 तारीख से पहले ही कर दिया जाएगा।
अब बात करते हैं कि झारखंड वाला के रिजल्ट कब जारी होगा। तो दोस्तों मैं बताता हूँ, झारखंड वाला के रिजल्ट आपका 16 तारीख यानी एक दिन पहले ही जारी कर दिया गया है। आज मैं वीडियो बना रहा हूँ, यानी 16 तारीख को 16 सितंबर को जारी कर दिया गया है। जो लोग सीबीटी के एग्जाम्स दिए हैं वो लोग अपने फॉर्म में लॉगिन करके देख सकते हैं, उनका रिजल्ट रिजल्ट सेक्शन पर जाकर वहाँ पर देख सकते हैं, उनका रिजल्ट आ चुका है दोस्तों। और इसमें सोचने वाली बात यह है कि सारे स्टूडेंट इसमें पास हैं, सारे स्टूडेंट पास हैं दोस्तों। अब बात करते हैं कि एनसीबीटी वालों के होगा कि नहीं होगा। तो बहुत सारे ऐसे कैंडिडेट ग्रुप में शेयर कर रहे हैं कि एनसीबीटी वालों का नहीं होगा। तो मैं बता दूंगा दोस्तों, एनसीबीटी एनसीबीटी और आपका एसटीबीटी दोनों का होगा। एनसीबीटी और एसटीबीटी दोनों का एग्जाम्स होगा, ऐसा कोई बात नहीं है। यहाँ पे जो भी जितने भी बात लिखा गया कि एसटीबीटी वाला या एनसीबीटी वाला को होगा कि नहीं होगा, तो ये दोनों का एग्जाम्स होगा, इसमें कोई त्रुटि नहीं है। और दोनों ही आपका ये स्टेट गवर्नमेंट का है, ये है आपका सेंट्रल गवर्नमेंट का है, तो दोनों का एग्जाम एक साथ ही लिया जाएगा, इसमें कोई त्रुटि नहीं है। जो लोग ये बोल रहे हैं तो फाल्स बोल रहे हैं, अफवाह बोल रहे हैं, तो आप इन इन अफवाहों से बचते रहें। आगे बात करते हैं हम लोग दोस्तों कि आगे क्या, अब हम जानते हैं कि जो जॉब होगा वो परमानेंट होगा या कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे होगा। तो दोस्तों इसके इसकी जानकारी अभी तक नहीं मिली है कि ये जॉब परमानेंट होगा या कॉन्ट्रैक्चुअल होगा। ये मैं आपको बता देता हूँ कि शुरुआत में आपको संविदा पे रखा जाएगा, लगभग एक साल या ग्यारह महीना के संविदा पर रखा जाएगा, और जैसा आपका काम देखा जाएगा उसके बाद आपको परमानेंट यानी साठ साल के लिए कर दिया जाएगा। इस बात को मालूम है आपको, मुझे जानकारी है। और अगर अब लास्ट में बात करते हैं कि इसमें सैलरी कितनी वाली होने वाली है, तो मैं बता दूं दोस्तों इसमें सैलरी ट्वेंटी प्लस एंड ट्वेंटी प्लस के होने वाली है दोस्तों, यानी बीस हज़ार से अधिक ही सैलरी होने वाली है। तो आप लोगों को चिंता करने की कोई बात नहीं है, सारे स्टेप स्टेप सारे जो जितने भी प्रोसेस है स्टेप बाय स्टेप होने वाला है। और मैं दुआ करता हूँ सबका इसमें सिलेक्शन हो, जो लोग OGT कर लिए कर लिए हैं, जो लोग इसमें लगे हुए हैं दोस्तों। अगर वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, और चैनल पर पहली बार है चैनल को Subscribe करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।